मैं आज आप लोगों को एक जीवन का सत्य बताने जा रहा हूँ, जो जीवन का सत्य सभी लोग जानते हैं, लेकिन उस सत्य के बारे में कोई सोचते नहीं है या सोचने के लिए प्रयास नहीं करते। वो क्या है? जीवन का सत्य यह है कि जीवन अनिश्चित है, यानी कि यह जीवन कब, कहाँ और कैसे समाप्त हो जाए कुछ कह नहीं सकते, अनिश्चित है। कभी भी मृत्यु आ सकती है, अनिश्चित है। लेकिन एक ही बात सत्य है, निश्चित है, वह है मृत्यु। मृत्यु निश्चित है, जीवन अनिश्चित है। और ये बात सत्य है, हर किसी के लिए समान लागू है, चाहे कोई भी हो, चाहे किसी भी वर्णकुल का हो, चाहे धनवंत हो या गरीब हो, सबके लिए समान है। जीवन का ये सत्य जो व्यक्ति समझता है वह व्यक्ति अपने जीवन को सुंदर बनाने के लिए प्रयास करता है, मात्र सुखी बनाने के लिए नहीं। क्योंकि कोई व्यक्ति अपने जीवन को सुखी बनाने के लिए अच्छे बुरे सारे रास्ते अपनाता है। कोई व्यक्ति बहुत बुरे से बुरे रास्ते अपनाकर, मतलब बुरे कर्म कर, करते हुए धनार्जन करता है और अपने को स्वयं को सुखी बनाना चाहता है। लेकिन वो उसका किया हुआ धनार्जन उस व्यक्ति को सुखी बना सके, बनाएगा ही ऐसा भी नहीं कह सकते। लेकिन जब कभी वो व्यक्ति बहुत सारा धन कमाता है और समय आता है जब वो मृत्यु को प्राप्त होता है, वो सारा धन यही का यही पड़ा रहता है, ये सारी दुनिया यही की यही रह जाती है और व्यक्ति परलोक जाता है। उसका जो इतने बुरे कर्म करके, करके हुए, करते हुए जो धन कमाया है वो सारा धन कोई और आ, यूज करता है। तो इस, इस प्रकार के मिथ्या आजीविका से अर्जित किए हुए धन का क्या लाभ है? और कोई व्यक्ति भले कोई अच्छे रास्ते से धनार्जन करे, लेकिन कोई व्यक्ति पुण्य न करे, कोई अपने आप को सम्यक मार्ग से आ, या जो भी कुशल मार्ग है, अच्छाइयाँ है, उसमें अगर लगाता नहीं है, जैसे कि दान देना, शील पालन करना, भावना का अभ्यास करना आदि आदि पुण्य कर्मों में नहीं लगाता है, तो वह व्यक्ति भी अपना यह जीवन किसी आ, काल के बाद वो देह छोड़कर चला जाता ही है। ये निश्चित है, मृत्यु निश्चित है और हम नहीं जानते कि वो कब, कहाँ और कैसे आ जाए। इसीलिए भी भगवान बुद्ध कहते हैं, अज्जेव किच्चंग आतपंग, आज ही अपना जो करणीय कृत्य है वो करना चाहिए। यानी जो करणीय कृत्य यानी कि जो करने योग्य कुशल है वो करना चाहे। को जन्या मरणं सुवे, कौन जाने कल मरण होगा। कोई जानता है? कोई नहीं जानता कि कल मरण होगा या नहीं। इसीलिए भी हम मनुष्य की बात कर रहे हैं ना, तो इसीलिए भी हमें चाहिए कि हमारे लिए जो करणीय बात है वो आज ही करना चाहिए। अगर कल मृत्यु आ जाए तो मृत्यु होने के बाद हमारे पास अगर आगे की यात्रा करने के लिए पाथेय नहीं है, हमारे या, यात्रा करने के लिए जो भी हम संसार में संसरण करते हैं उसके सुखपूर्वक जाने के लिए अगर हमारे पास पाथेय नहीं है, पुण्य नहीं है, तो हमारा जन्म कहाँ होगा? ऐसे ही किसी दुर, दुर्गति स्थानों में। और जब हम इस प्रकार से जीवन जिएंगे कि इस वर्तमान में जो कुछ भी हम काया से कर्म करते हैं, वाणी से कर्म करते हैं या मन से कर्म करते हैं, वो कुशल ही हो, कुशल ही है, पुण्य ही है। तो इस प्रकार के सदाचरण से युक्त हम जब जीवन जीते हैं तो कल मृत्यु भी क्यों ना आ जाए तब भी भय नहीं होगा, तब भी हमें डर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हमें स्वयं को पता है कि मेरे पास उस धन संपदा है जो मुझे आगे भी साथ ले जाने में उपकारी बनने वाली है। आज भी मरण हो जाए तब भी मेरा जीवन व्यर्थ नहीं है। तो इस तरह से अपना जीवन व्यर्थ न बने, अगर ऐसा आपको लगता है तो आप लोगों को चाहिए कि पुण्य रूपी धन संपदा अर्जित करें। यही एकमात्र ऐसी धन संपदा है जो आपको छांव की तरह हमेशा हर जन्म में साथ रहेंगे। इसलिए उपासकों ये बात जाने, अज्जेव किच्चंग आतप्पंग, आज ही मेरा जो करणीय कर्तव्य है वो करना चाहिए। को जन्या मरणं सुवे, कौन जाने कल मरण होगा। मरने के बहुत सारे कारण हैं, बहुत सारे बातें हैं। चलते चलते ठोकर लगकर भी मर जाते हैं। कुछ लोग खाना खाते अपचन होने से मर जाते हैं, खाना खाने के बाद विष बढ़ने के बाद भी मर जाते हैं, किसी एक्सीडेंट में मर जाते हैं, या किसी मनुष्य के उपक्रम से मर जाते हैं, किसी अमनुष्य के उपक्रम से भी मर जाते हैं, या अपने शरीर का ही पृथ्वी धातु प्रकोपित होने से, वायु धातु प्रकोपित होने से, या जल धातु प्रकोपित होने से भी मृत्यु हो सकती है। मरने के बहुत सारे कारण हैं। जो मृत्यु के जो कारण हैं उसके लिए कोई प्रतिद्वंदिता नहीं है, और उस मृत्यु को जीतने के लिए भी इस संसार में कोई ऐसी संपदा नहीं है कि जो देने के बाद उससे मृत्यु को जीत लिया जाए। कोई ऐसा युद्ध नहीं है, कोई ऐसा वीर व्यक्ति नहीं है कि जो युद्ध करके उस मृत्यु को जीत सके। मृत्यु तो आती है, मृत्यु निश्चित है। माता पिता भी बहुत सुरक्षा कर सकते हैं, लेकिन मृत्यु के समय में वो भी सुरक्षा नहीं कर सकते हैं। इसीलिए भी अपने करनी को जानकर, अपने करनीय कुशल कर्म को जानकर आज ही कुशल कर्म करें और कल कौन जाने क्या होगा, यह समझकर आज के दिन, आज के दिन ही जीना है। जब हम इस प्रकार से आज के दिन ही जीते हैं, कुशल कर्म में ही अपना जीवन जीते हैं, तो सही मायने में मनुष्य का जीवन जीते हैं, सुखी जीवन जीते हैं। हम जब प्रेजेंट, प्रेजेंट में, वर्तमान में हम मनुष्य का जीवन जीते हैं तो सही मायने में हम अपने एक एक पल को सुखमय बनाते हैं और बहुत सुंदर बनाते हैं। इस प्रकार का जीने वाला व्यक्ति अपने आप आपको बहुत सुखी बनाता है और अपने जीवन को भी बहुत सुंदर बनाता है। तो ऐसा सुंदर बनाने का सौभाग्य आप सभी को मिले करके आशीर्वाद करते हैं। नमो।